Hi friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आज तारीख है छब्बीस, शाम का टाइम है। ईलू अपनी कोचिंग चली गई है, ये भी चले गए और मैं हूँ अकेली। व्लॉग जो है मैं स्टार्ट करना चाहती थी जल्दी, बट मोबाइल चार्ज नहीं था तो फिर नहीं हो पाया। और बस गाउन में थी, फिर अब थोड़ा सा तैयार हुई हूँ तो मैंने कहा चलो व्लॉग भी स्टार्ट कर देते हैं और जो खाना वाना बनाएंगे वो शेयर कर लेंगे। और एक चीज़ बता दूँ कि अब जाके थोड़ा सा जो है घर सेट हुआ है मेरा। तो संडे को इलू का रूम हो गया था, बिल्कुल वाइट ही करवाया। मंदिर की एक दीवार मुझे करवानी थी दूसरी, बट मैं कहना ही भूल गई, तो वो भी वाइट हो गई। और पैसा भी एक्स्ट्रा ही लगा। उन्होंने पच्चीस या छब्बीस बोला था, पच्चीस बोला था और लग छब्बीस गया, जिसमें कि बाहर का भी नहीं किया है और बालकनी भी नहीं किया है, तो इसका और एक्स्ट्रा लगा। तो इस बार में भी तीस हज़ार सिर्फ और सिर्फ कलर कलर में चले जाएंगे। और खिड़कियों में अलग लगा है, हर चीज़ में अलग लगा है। तो गेट भी कंप्लीट हो गए, इलू का रूम भी हो गया है। और इतना ज़्यादा उथल पुथल मच गई थी तो फिर मुझे आ गया गुस्सा, क्योंकि मुझसे नहीं रहा जा रहा था। और गेट वगैरह में कलर हुए ना तो मेरी सांस में प्रॉब्लम हो रही थी उससे। तो फिर मैंने बोला कि अकेले मैं कैसे करूं, मेरे हस्बैंड को बोला कि आधी छुट्टी तो लो, थोड़े आधे दिन की तो। तो फिर उन्होंने कल जाके ली, तो जाके हमने सेट किया। चाहती तो मैं उसका व्लॉग बना सकती थी, लेकिन व्लॉग बनाओ ना तो साथ साथ में फिर अच्छे से काम नहीं हो पाता है, क्योंकि भयंकर उथल पुथल मच रही थी। तो गाउन में ही हमने मैंने किया था इसलिए। तो बस दिखा देती हूँ अभी कितना कितना हुआ है। तो अभी दो तीन चीज़ें लिए, एक ऑर्गेनाइज़र मंगवाया था बाथरूम के लिए, जिसको कि किचन में भी यूज़ ले सकते हैं और ये जो वॉश बेसिन वाला एरिया है उसमें भी जो है वो यूज़ ले सकते हैं। बाथरूम भी उधर वाला मैंने कल साफ़ कर दिया है, हार्पिक से ही कर दिया है, टाइल्स वगैरह रगड़ दिए हैं और वॉश बेसिन साफ़ कर दिया। इलू का रूम हो गया है, पर्दे वर्दे लग गए हैं, जो चीज़ें थोड़ी सी ऊपर डालने की थी वो ऊपर डाल दी, बॉक्स में जो डालने की थी बॉक्स में डाल दी। अभी भी कुछ चीज़ें जो है फैली हुई हैं, देखो ये सारी जो है अब सेट करनी है। तो ये वाला रहा है। किचन को भी मैं सोच रही थी दूसरे तरीके से करूँगी तो वो करेंगे सब कुछ। और मोबाइल में भी स्पेस वगैरह की प्रॉब्लम, अभी देखो बिना पंखे की बात करी हूँ तो ये हो रही है। और गेट वगैरह भी जो है कलर हो चुके हैं। और इस बार मैंने सारा अपनी पसंद का करवाया, लेकिन किचन नहीं हुई मेरी पसंद की, तो वो थोड़ा सा रह गया, मेरे दिल में मलाल रह गया है। वाइट बहुत अच्छा लग रहा है, ये कलर भी बहुत अच्छा लग रहा है। किसी ने मुझसे शेड पूछा था, ये मैंने बनवाया है। एक्चुअली मैंने नेट पे देखा था, नेट पे देखा ना तो मैंने भैया से बोला कि मुझे ये कलर चाहिए, तो वो ले आए लेमन येलो, बिल्कुल डार्क, वो ऐसा लेमन येलो होता है ना टेटा टेटा सा, तो वो ले आए। फिर मैंने कहा भैया ये तो वो नहीं है, तो फिर उन्होंने रेड कलर की ऐसी कुछ बूंद बना मिला के और फिर ये कलर बनाया है। तो इसका शेड इसलिए मुझे नहीं पता है। एशियन पेंट्स के कलर जो है वो है, उसमें कोई आपको ऐसा शेड मिल जाए तो। अभी भी उतना प्रॉपर नहीं आता है वीडियो में, क्योंकि ये थोड़ा सा दब के आता है, बल्कि और खिला हुआ है, तो ये शेड इसलिए मैं नहीं बता सकती। तो बाकी और मैं घर थोड़ा सा दिखा देती हूँ, इलू का रूम दिखा देती हूँ, फिर जो है खाना बनाएंगे। कुछ एक दो चीज़ें जो लिए, जैसे किचन के डब्बे आपने वैसे पिछली वीडियो में शो हो रहे हैं वो देखे होंगे, तो वो मैं विशाल मेगा मार्ट से लेके आई थी, मुझे अच्छे लगे थे, प्राइस भी रीजनेबल था, तो वो दिखा दूंगी। कल एक चीज़ और मैं लेके आई हूँ, वो बॉटल, वो लाइट वाली, वो दिखाऊंगी। और ये जो ऑर्गेनाइज़र एक मैंने मंगवाया बाथरूम के लिए और वॉश बेसिन के एरिया के लिए। और अब मुझे वॉलपेपर और बस ये आ जाए, इलू आ जाए, तो इन लोगों को दिखा करके वॉल स्टिकर्स और मैं ऑर्डर कर दूँगी। धीरे धीरे जैसे ये चीज़ें आएंगी वैसे वैसे मैं अक्टूबर के एंड तक पूरे घर को कर दूँगी। तो चलो दिखाती हूँ पूरा। तो ये तो जो फैल रहा है सो फैल रहा है, ये ये किसी को दे देंगे। मनाली में जो बर्फ़ में जो चश्मे दिए थे ना वो है। तो ये कुछ ऐसे है, ये थोड़ा सा पर्दे वर्दे एक बार वही लगा दिए हैं क्योंकि नए लाने हैं। तो ये कांच में मैं दिखाई दे रही हूँ आपको। और ये रहा वो ऑर्गेनाइज़र जो मैंने मंगाए हैं। ये भी प्राइस ठीक ठाक है, देखते हैं लगा के देखते हैं कैसा रहता है। ये अभी सब कुछ थोड़ा सा धोऊंगी मैं। ये मैं और ये हमारा बेड। तो ये रहा, थोड़ा बहुत बैठने लायक अब हुआ है। वो सूट को मैंने प्रेस किया इसलिए वो वहीं है। तो ये पंखे वगैरह के डब्बे मैंने रख लिए थे ताकि कि आ, मैं आ, जो अलमीरा वगैरह सेट कर देती हूँ ना इनसे, इसलिए। तो ये देखो, तो ये देखिए इस पे भी कलर हो गया। इस एरिया का पूरा थोड़ा सा आ, सजाना है। इस यहाँ पे वॉलपेपर मैं मंगवाऊंगी मंगवाऊंगी मैं वाइट ही, क्योंकि इस बार सारा वाइट ही होना है। तो वाइट सा ही हमने पसंद किया है, वो मंगवाऊंगी। और इसको भी शू रैक को भी वाइट वगैरह करके और सेट कर देंगे। किचन आप लोगों ने देख ही ली थी। तो अब ये देख लीजिए गेट मैंने ऐसे करवाए। ये बोल रहे थे कि सारे वाइट कराओगी तो हॉस्पिटल जैसा लगेगा ये वो, बट ये बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो मैंने वाइट ही जो ये चौखट है वो भी वाइट करवाई, गेट भी मैंने वाइट करवाई, और जो ये किनार थी वो मैंने गोल्डन करवाई है। तो ये देखिए गेट भी अच्छे लग रहे हैं, हालांकि ये पुराने हो गए तो उतनी फिनिशिंग नहीं आती है इनमें, बट देखो सही लग रहे हैं। ये देखो, ये देखो किचन वाला भी, ये जाली। अब चलते हैं इलू के रूम में। पहले मंदिर दिखा दूं, ये रहा मंदिर। ये देखो वाइट ही हो गया है सब, है ना। इसकी वो सारी हटा दी, अभी कलर हुआ था ना तो ये सब कुछ मालाएं और हटा दिया। बच्चे से और डेकोरेट करूंगी कल, बस इसकी सफाई की है। यहाँ की पूरी अलमारी को मैंने सफाई की, मैंने और इन्होंने मिलके और जमाया। एक एक बार ये वाले पर्दे हमने लगा दिए हैं, वो वाले सारे मैंने दे दिए पिछले वाले। तो ये रहा इलू का रूम। ये बैग रखा है इसलिए आपको बिखरा बिखरा लग रहा होगा। सारे चादर वदर मैंने बदल दिए हैं और ये पर्दे मैं करी थी ना, ये वाले लगा दिए, तो इससे ना थोड़ा सा अंधेरा सा हो गया। पहले मैंने वाइट और पीच कलर के लगा रखे था तो उजाला उजाला रहता था, लेकिन दिन में भी अब थोड़ा सा अंधियारा सा रहता है। तो ये तो ऐसे ही लगाएं। अभी इसके लिए भी मुझे लाने, पूरे घर के लिए ही पर्दे चेंज करेंगे। और ये रहे इसके सॉफ्ट टॉयज़। इसमें इसकी बुक्स रख दी थी जब कलर वलर हो रहा था ना, ताकि बिग मतलब इधर उधर ना हो जाए। तो ये ठीक है। इस बेड का पहले मैंने मेकओवर किया था वॉलपेपर लगा के, अभी उतरने लगा तो इसका मैं दूसरे तरीके से मेकओवर कर दूंगी। हो सका तो दिवाली से पहले ही कोशिश करूँगी, तबीयत पानी ठीक रहा तो। स्टडी टेबल का भी कुछ कर देंगे, हालांकि वो इस रूम में आती ही नहीं है, बट फिर भी एक पूरा हो जाना चाहिए। अब इलू के रूम में भी मैं आपको दिखा दूँ।
इलू के रूम में भी सीलन और काफ़ी आती थी तो यही वाली चीज़ हमने करवा दी है, स्पेक्ट्रम वाला माल जो है वो लगवा दिया, उसके बाद इस पर वाइट कलर करवा दिया। क्यों ये करवाना भी इसलिए पड़ा, और इसमें एक हज़ार का माल लगा है इस पूरे रूम में और मंदिर में, तो एक हज़ार का तो माल आया था और उसके बाद जो है कलर हुआ, ठीक है। इस ये पिंक था तो पिंक जैसे कि किचन में नहीं बैठा था ना, वैसे इसमें बैठता नहीं, तो इसलिए एक बार स्पेक्ट्रम कर दिया जो कि सीलन से भी थोड़ा सा आ, मतलब कि पपड़ी नहीं छोड़ेगा और जो है वाइट भी हो गया। तो ये सारी चीज़ें साफ़ करनी है और चाहो तो नई करवानी है। तो मुझे लगता है थोड़ा सा डर करंट का, तो इलेक्ट्रिशियन भैया आ गए तो उनसे करवाऊंगी मैं। तो ये सब कुछ ये इलू का रूम जो है वो हो गया है। अब यहाँ पे मैं सोची इस बार जो है हम्म तो इस बार मैं इलू से बोल रही हूँ कुछ मोटिवेशनल चीज़ें जो है उससे मैं आ, कुछ ऐसा वॉलपेपर या वॉल स्टिकर ऐसे मंगवाऊँ जो मोटिवेशनल हो। अब इलू देखो बड़ी हो गई है, बहुत छोटी नहीं रही है, आ, पढ़ाई में उसको लगना है, तो ऐसे ही वॉल स्टिकर आते हैं मोटिवेशनल, तो वो मैं लगाऊँ। तो मैं ऐसे ही कुछ सेलेक्ट करूँगी जिससे कि अगर कि वो इस रूम में पढ़े तो उसको टेबल के सामने या जहाँ कहीं भी देखे तो एक मोटिवेशन मिले, एक प्रेरणा मिले, अभिप्रेरणा मिले, ठीक है, अंदर से वो खुद से अभिप्रेरित हो जाए। तो ऐसा कुछ मैं करना चाहती हूँ, इसीलिए पूरा वाइट करवाया, पर्दे भी बिल्कुल लाइट कलर के लगाऊंगी और ऐसा ही कुछ करूँगी। उसके वॉल स्टिकर भी ऐसे गुड़िया वाले, और मैं नहीं सोच रही अब वो जिद्दी करेगी तो वो अलग बात है, बट मैंने इस बार ये सोच रखा है। तो किस तरीके से जो भी करूँगी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। मंदिर को भी फिर करेंगे कुछ, आ, अभी तो ऐसा है तो इसका कपड़े वपड़े भी जो है और बदलेंगे और और भी दिवाली तक करेंगे, इसको सजाएंगे, किचन में भी करेंगे कुछ बदलाव ऐसे करके। तो चलो दिखा देती हूँ अब मैं किचन के डब्बे। और कल जो मैं जीटी डॉटर्स डे पे जीटी गए थे तो वहाँ से जो चीज़ें लेके आई, दो बॉटल लेके आई थी वो। तो सबसे पहले मैं आपको ये दिखा दूँ, डॉटर्स डे पे जीटी गए थे तो वहाँ पे मिलती रहती हैं, वन फिफ्टी की बताई थी एक बॉटल, तो हमने कहा हम दो लेंगे, हंड्रेड हंड्रेड में दे दो। हाँ, लेकिन ये वाली लाइट क्या है, रिचार्जेबल है, इसमें यूं जला के रखेंगे ना तो फिर क्या होता है ना कि वो उसका सेल ख़त्म हो जाता है, बार बार सेल की दिक्कत होती है। तो इसको एक घंटे चार्ज करना होता है और फिर आप आराम से जलाओ और ऐसे करके, तो एक इस रूम में रख देंगे तो एक किसी रूम में रख देंगे। अब इसको जला के भी दिखा देती हूँ मैं, ये देखो ये वाली। अब लाइट ऑफ करती हूँ मैं एक बारी, ये देखो ये लाई थी मैं, 200 की दो है। ऐसे आप घर पे भी बना सकते हो, बस ये लाइट पैंतीस तीस की मिल जाती है। आपकी कोई भी सॉस की बॉटल हो या आ, कोई भी जैम की बॉटल में भी डाल लो या कैसे भी कोई भी बॉटल रखी हो ना केचप की, और तो उससे आप बना सकते हो घर पे ही।
तो पहले किचन के कंटेनर्स दिखा देती हूँ। ये सेट ऑफ थ्री है, ये विशाल मेगा मार्ट से मैं लेके आई हूँ। तीन का सेट है, तीन का सेट है, वन फोर्टी नाइन का है, हाँ वन फोर्टी नाइन का है। तो ऐसे मैं छः लेके आई हूँ। अब देखो मैं प्लास्टिक वाला ही यूज़ लेती हूँ क्योंकि स्टील वाले में मुझे यही ये प्रॉब्लम होती है कि उसका जो ढक्कन में थोड़ा सा या कहीं भी कोई क्रैक आया तो बंद होना खुलना में बहुत दिक्कत आती है। तो मसालेदानी में भी मुझे बहुत दिक्कत आई थी, नई की नई मसालेदानी मेरी ख़राब हो गई थी, तो इसलिए। और कांच के में मुझे डर लगता है ग्लास वाले में कि क्योंकि सिर्फ मैं ही काम नहीं करती हूँ, मेरी बेटी भी है या हस्बैंड भी है, कभी भी उठा लिया और गिरा दिया तो वो वाली प्रॉब्लम रहती है। तो ग्लास वाले में इसलिए नहीं लेती, तो मैं यही लेती हूँ। तो इस बार चेंज करने थे, दो से दो साल से भी ज़्यादा हो गए होंगे। तो ये देखो वन फोर्टी नाइन का थ्री का सेट है और ये ऐसे हैं कि एक के ऊपर एक रख सकते हैं, तो स्पेस कम घेरते हैं ये। तो ये तो अभी पैक है ना, मैंने निकाला नहीं है, वरना यहाँ पे ये पूरा स्पेस बना हुआ है ना, तो इसलिए। तो ये छः लेके आई, एक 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 के जी वाले हैं छः तो। और ये ये पाँच सौ ग्राम वाले हैं, पाँच सौ एम एल वाले हैं, ये वन फोर्टी नाइन के फोर हैं, वन फोर्टी नाइन के, ये देखो फोर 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 के फिर मैं दो सेट ले आई और ये हो गए आठ, तीन सौ के आठ हो गए, वो तीन सौ के छः हो गए। और एक मैं ये छोटे वाले ले आई, सारे ही अब थोड़े से पुराने हो गए थे, तो ये मैं ले आई छः छः का सेट। तो इसलिए स्पेस कम घेरेंगे ना, उनके ऊपर रख देंगे तो फिर इसलिए। तो ये है, ये तो ये लाई। एक चीज़ और दिखाती हूँ, तो मैंने ये और मंगाई है वॉल शेल्फ। मैं कब से ऑर्गेनाइज़र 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 बोलती जा रही हूँ, ये वॉल शेल्फ मंगवाई है मैंने। काफ़ी दिनों से मैं सोची थी कि मैं ऐसा कुछ मंगवाऊँ जिसमें कि ड्रिल भी नहीं करना पड़े और जो कि किचन में भी काम आ सकती है, आपके बाथरूम में भी काम आ सकती है, आप कहीं भी लगा सकते हैं। आप यहाँ पे भी लगाओ तो अपना कोई चार्जर इस किसी भी दीवार पे लगाई तो कोई चार्जर। लेकिन अब मेरा तो ये ऐसा वाला रूम है ना, तो प्लेन होनी चाहिए दीवार, उस पर ज़्यादा वर्क करती हैं ये चीज़ें, क्योंकि ये सेल्फ एडेसिव हुक्स होते हैं इसमें। तो ये शेल्फ मंगवाई है मैंने, वॉल शेल्फ है ये। तो ये देखो ये तीन है, कुल छः मंगवाई है मैंने, तीन सौ सत्रह की छः हैं ये, ठीक है। ऐसी वाली वाइट ही देखो मुझे हर चीज़ पसंद आ रही है, इसमें कलर भी है, ग्रे भी है, पीच भी है। फ्लिपकार्ट से मैंने मंगवाई है, ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है। तो ये देखो ऐसे ऐसे लगा लो आप, तो इसमें आप डब्बे भी रख सकते हो किचन के छोटे मोटे, जैसे कि आपकी अगर नॉन मॉड्यूलर किचन है तो उसे इस तरीके से कुछ ऐसी चीज़ें मंगवा करके ऑर्गेनाइज कर सकते हो। बाथरूम में भी आप इसे लगा सकते हो, वॉश बेसिन एरिया पे भी आप ये शेल्फ लगा सकते हो। अब इसमें ऐसे हुक होते हैं, तो ऐसी छः मंगवाई हैं मैंने, छः का सेट था जो कि तीन सौ सत्रह रुपये में मुझे पड़ी थी। ये देखो ये ऐसे हुक आते हैं, एक मिनट में रिंग लाइट बंद करती हूँ। ये देखो ये ऐसे हुक आते हैं, ठीक है। और आज व्लॉग मेरे बोलने से लंबा हो जाएगा, इसलिए मुझे छोटा काटना ही पड़ेगा। ऐसे सेल्फ एडेसिव हुक आते हैं, ये देखो ऐसे, ठीक है। अब इसके पीछे से यूँ हटा लेंगे तो, और ये चीज़ ना, ये वाला जो चीज़ है वो इसके अंदर फंस जाएगी और फिर इसको ऐसे लगा सकते हैं। तो आपको कोई कील ठोकने की ज़रूरत नहीं है, आपको कोई ड्रिल मशीन चलाने की ज़रूरत नहीं है। तो ये मैंने छः मंगवाई हैं, अच्छे से मुझसे इजीली लग गई और अच्छी लगी मुझे पक्की सी। तो मैं ऐसी और छः मंगवाऊंगी ताकि मैं किचन में भी यूज़ ले लूँ, मैं बाथरूम के अंदर भी, इस बाथरूम में भी, उस बाथरूम में भी। तो क्योंकि ड्रिल वाले को भी बुलाओ तो कैसे, तो वो आते नहीं अब चूचू की वजह से कोई। तो ये चीज़ें मैंने ली हैं अभी फ़िलहाल तक, इतनी ही ली हैं अभी, और जब मैं ऑर्डर करूँगी और जो आ जाएंगी तो फिर आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। चलो अब मैं खाना बनाती हूँ। तो चलो अब बनाते हैं डिनर किचन में चल के। उससे पहले निकाल लेते हैं फ्रिज में से सब्जियाँ। तो कुछ मेरे पास पालक रखा था, पत्ता गोभी थी, शिमला मिर्च था, प्याज था। तो डेली देखो रोटी सब्ज़ी रोटी सब्ज़ी से ना बोर हो जाते हैं, तो मैंने सोचा आज रोल बना लेते हैं। तो पालक रखा था तो पालक को तोड़ करके साफ़ करके इसको प्यूरी बना लूँगी मैं, ठीक है। और बाकी सब्जियाँ मैंने कट कर ली, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और प्याज, ठीक है, इनको भी धो लूँगी। और साथ ही मेरे पास कल मैंने राजमा चावल बनाए थे, तो थोड़ा सा राजमा मैंने ज़्यादा उबाला था, तो वो उबला राजमा रखा था। तो इन सबको मिला के एक हेल्दी सी चीज़ रोल बना लेंगे, वेज रोल बना लेंगे। आटा लिया है, उसमें मैंने नमक डाला है और पालक की जो प्यूरी बनाई है उससे थोड़ा सा मिर्ची और मैंने डाल दी है, तो उससे पालक की प्यूरी से ये आटा गूँथ लूँगी। तो ये जो है पराठा बना लूँगी, पालक का पराठा हो जाएगा, ग्रीन कलर भी आ जाएगा और पालक के जो गुण हैं वो भी आ जाएंगे। तो एक पैन लिया है, उसमें मैंने घी डाला है, उसमें क्या करूँगी, पत्ता गोभी, शिमला मिर्च, प्याज जो मैंने कट किए थे ना उनको थोड़ा पका लूँगी। क्रंची रखूँगी, ज़्यादा नहीं पकाऊंगी, क्रंची रखना है बस। पत्ता गोभी, शिमला मिर्च और प्याज को एक साथ ही डाल के उसमें नमक, मिर्च और पाव भाजी मसाला जो है ना वो डाल दूँगी। तो इससे होगा क्या ना, ये कच्ची भी नहीं रहेंगी और पूरी पकेंगी भी नहीं, क्रंची क्रंची टेस्ट आएगा। फिर ये पका के मैंने क्या किया, एक पैन लिया, उसमें तेल डाला, उसमें जीरा, राई, हींग डालो, फिर हल्दी डालो और जो उबले हुए राजमा थे उसमें हरी मिर्च और मैंने कट कर ली थी वो डाले। फिर बेसिक मसाले जो भी थे ना, जैसे कि नमक, मिर्च, धनिया, वो डाले। थोड़ा सा पानी डाला ताकि थोड़ा सा और पक जाए। उस पानी को सुखा लेना है, गीला नहीं रखना है। फिर उसमें मैंने अमचूर और गरम मसाला डाल करके ना तो ये सूखे राजमा जो हैं वो तैयार कर लिए।
तो अब जो आटा मैंने पालक का गूँथा था ना, उससे बड़े-बड़े सिर्फ छः पराठे बनाऊंगी। एक से ही आपका पेट इतना भर जाएगा ना कि पूछो मत। तो मैंने बड़े-बड़े पराठे बना लिए थे, बिल्कुल बड़े-बड़े। तो इन, इनको सेक लिया था, घी तेल किसी में भी आप सेक लो। और उसके बाद जो है जब ये तैयार हो जाएंगी सारी चीज़ें तो इसको अरेंज कर लेंगे। वेज रोल जो है वो बना लेंगे। मैंने टमाटर भी लंबे लंबे कट कर लिए थे, प्याज भी लंबा लंबा कट करके उसमें नमक मिर्च नींबू जो है वो डाल दिया था। तो ये देखिए छः पराठे मैंने तैयार किए थे। मैंने सोचा कम ना पड़ जाए, लेकिन ये ज़्यादा ही हो गए क्योंकि बहुत हैवी जो है ये हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने टोमेटो केचप लिया, उसमें मैंने रेड चिली सॉस डाला, उसमें मैंने मेयोनीज़ मेरे पास बहुत कम थी तो वो डाली, नहीं तो मेयो भी डाल दो। और उसके बाद पिज़्ज़ा सीजनिंग रखी थी तो वो डाली। तो एक सॉस जो है बन कर के तैयार अच्छा सा हो जाएगा इसमें। फिर इसको मिक्स करके और बस ये सॉस हमारा बन गया। अब फिर जो है रोल हम बना लेंगे। तो जो पराठे तैयार किए थे उसमें पहले ये वाला सॉस लगाएंगे, फिर राजमा रखेंगे, फिर पत्ता गोभी शिमला मिर्च और प्याज वाली वो सब्ज़ी डाल देंगे, फिर कच्चा प्याज डाल देंगे और फिर खीरा वीरा हो या चीज़ भी आप डालना चाहते हो, चाहे तो पनीर डालना चाहते हो तो वो भी आप ऊपर से डाल सकते हो। फिर टमाटर वमाटर मैंने रख दिए और उसको रोल बना के चाहो तो ऐसे ही खा लो, नहीं तो ग्रिल्ड वाला सैंडविच मेकर होता है ना उसमें कर लो। लेकिन मेरा उतना करने का दिल नहीं था तो मैंने घी भी लगा करके उसको तवे पर ही मैंने सेक दिया। ग्रिल्ड वाला जो जब मैं करती हूँ ना तो इसमें वो डिज़ाइन भी पड़ जाती है और क्रिस्पी भी हो जाता है, तो वो भी बहुत बढ़िया लगता है। लेकिन आज मेरा दिल नहीं था तो मैंने ऐसे ही सेक ली और खा ली। तो आज के व्लॉग में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye.